नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए lucent GK का पार्ट नंबर फाइव लेकर आ गए हैं। फ्रेंड्स याद रखना, हमने आप लोगों के लिए lucent GK का निचोड़ करके एक हज़ार नए प्रश्नों का संग्रह तैयार कर रखा है, जो आपके आने वाले हर एग्जाम जैसे railway group D, NTPC, S S C G L, C P O, M T S, C S L, D R D O, M T S, Delhi police, state police, clerk, patwari, ग्राम सेवक, यूपी पुलिस, यूपी लेखपाल, राजस्थान पुलिस पटवार, C TET, S TET, R TET, M P TET, UP TET, या कोई फोर्स का एग्जाम है या फिर बैंक का एग्जाम है जहां पर जेके एग्जाम में आते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और फ्रेंड्स अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। याद रखना एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पांच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, धमेख स्तूप कहाँ स्थित है? जल्दी से बताएंगे आप लोग कहाँ पर है धमेख स्तूप, कहाँ पर है? सारनाथ में। तो बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे सारनाथ। देखिए चीनी का अणुसूत्र क्या है, जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट क्या है चीनी का अणुसूत्र। जी फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाना चाहते हैं तो प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर अलग अलग कमेंट बॉक्स में दीजिए, ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। जी हाँ देखिए यहाँ पे दिया कि चीनी का अणुसूत्र क्या होता है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है चीनी का अणुसूत्र, बी हो जाएगा राइट आंसर। आगे देखिए बेसिलिका ऑफ जीसस कहाँ पर स्थित है, जल्दी से बताएंगे आप लोग कहाँ पर है बेसिलिका ऑफ जीसस, कहाँ है? गोवा में है। तो डी रहेगा राइट आंसर गोवा। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखेंगे, कहाँ पर है? गोवा में है बेसिलिका ऑफ जीसस। तो फ्रेंड्स गोवा के अभी वर्तमान में सीएम है प्रमोद सावंत, गवर्नर सत्यपाल मलिक है, राजधानी पणजी है। जी फ्रेंड्स याद रखना आप लोग गोवा की स्थापना कब हुई थी? गोवा की स्थापना हुई थी तीस मई उन्नीस सौ सतासी को, ये भी आप लोग याद रखना अच्छे से, ठीक है ना। विधानसभा सीटें चालीस हैं, लोकसभा दो सीटें, राज्यसभा एक सीट, ये आप लोग याद रखेंगे अच्छे से, ठीक है। और सबसे बड़ा नगर है वास्को डी गामा, ये भी आप लोग याद रखेंगे जी। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बृहस्पति का अध्ययन कराने वाला प्रथम उपग्रह कौन था? बृहस्पति का अध्ययन कराने वाला प्रथम उपग्रह कौन था? वाइजर प्रथम, वाइजर प्रथम, ये रहेगा राइट आंसर वाइजर प्रथम। देखिए नेक्स्ट, भीमबेटका की गुफाएं किस राज्य में हैं? जल्दी से बताएंगे आप लोग। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। भीमबेटका की जो गुफाएं हैं किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। तो ये रहेगा राइट आंसर यहाँ पे मध्य प्रदेश, याद रखना आप लोग अच्छे से मध्य प्रदेश। देखिए नेक्स्ट, पश्चिमी शिक्षा की नींव भारत में किसने रखी? पश्चिमी शिक्षा के पश्चिमी शिक्षा की नींव भारत में किसने रखी? मैकाले ने। तो ये रहेगा राइट आंसर मैकाले। देखिए आगे, हमारी पृथ्वी को कितने समय जोनों में विभाजित किया गया है? कितने समय जोनों में, जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट, कितने समय जोन? 24 समय जोन, 24। सी रहेगा राइट आंसर पे 24 समय जोन, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, पेपर की खोज कहाँ हुई थी? पेपर यानी कागज की खोज कहाँ हुई थी? जल्दी से बताएंगे जी आप लोग फटाफट, कहाँ हुई थी कागज की खोज? कहाँ? चीन में हुई थी। ये रहेगा राइट आंसर चीन। देखिए नेक्स्ट, गुड गवर्नेंस डे किस तिथि को मनाया जाता है? जल्दी से दोस्तों बताएंगे आप लोग कि गुड गवर्नेंस डे किस तिथि को मनाया जाता है? 25 दिसंबर को मनाते हैं गुड गवर्नेंस डे। डी हो जाएगा राइट आंसर 25 दिसंबर। देखिए नेक्स्ट, सोना धातु का लैटिन नाम क्या है? सोना धातु का लैटिन नाम है ओरम, तो बी रहेगा राइट आंसर ओरम। देखिए आगे चलिए, विश्व विरासत स्थल रानी का वाव किस राज्य में स्थित है? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट किस राज्य में है विश्व विरासत स्थल रानी का वाव? किसमें है जी फ्रेंड्स? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहता है। किसमें है? गुजरात में है। कहीं गुजरात में, तो भी रहेगा राइट आंसर गुजरात। गुजरात की राजधानी गांधीनगर में है, मुख्यमंत्री विजय रूपाणी, गवर्नर आचार्य देवव्रत। देखिए नेक्स्ट, यूरेनस ग्रह का पता किसने लगाया था? यूरेनस ग्रह का पता किसने लगाया था? विलियम हर्शेल ने लगाया था। सी होगा राइट आंसर भी विलियम हर्शेल। नेक्स्ट देखिए, चेक बनाने की अधिकतम समय सीमा कितनी निर्धारित है? चेक बनाने की अधिकतम समय सीमा कितनी निर्धारित है? कितनी है? 3 महीना। तो फ्रेंड्स कितनी? 3 महीना याद रखना। तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर पे 3 महीना। देखिए नेक्स्ट, इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जल्दी से बताएंगे फ्रेंड्स फटाफट कि इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? विक्रम साराभाई थे। तो ये रहेगा right answer Vikram Sarabhai. ISRO Indian Space Research Organisation, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? के सिवान। कौन है? के सिवान है वर्तमान में अध्यक्ष। स्थापना कब हुई थी इसरो की? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, याद रखना। ठीक है फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। मुख्यालय है कर्नाटक के बेंगलोर में, ये आप लोग याद रखना, ठीक है ना। ISRO Indian Indian Space Research Organisation याद रखना आप लोग। इसरो की फुल फॉर्म क्या होती है? इसरो की फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के चलिए क्या है, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ है? स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ है? कहाँ है? न्यूयॉर्क में है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी, ए रहेगा जी राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, अलीगढ़ किस लिए प्रसिद्ध है? किस लिए है? ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है अलीगढ़, बी रहेगा राइट आंसर। फ्रेंड्स ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। अलीगढ़ किस लिए प्रसिद्ध है? ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है अलीगढ़। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना। कहाँ ये? उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, देखिए कंप्यूटर सिक्योरिटी डे किस तिथि को मनाया जाता है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, ऐसे बिल्कुल फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर कर देंगे। देखिए यहाँ पे देख कंप्यूटर सिक्योरिटी डे किस तिथि को मनाया जाता है? बिल्कुल फ्रेंड्स तीस नवंबर को मनाया जाता है, बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे तीस नवंबर। देखिए नेक्स्ट, पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच किन दो देशों के बीच खेला गया था? किन दो देशों के बीच खेला गया था? पाकिस्तान और जी फ्रेंड्स यूएसए और कनाडा के बीच में। तो डी रहेगा राइट आंसर पे यूएसए और कनाडा। जी हाँ, याद रखना दोस्तों आप लोग पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच किन दो देशों के मध्य खेला गया था? यूएसए और कनाडा के मध्य। देखिए नेक्स्ट, तारा प्रथम अवस्था में किस रंग का दिखाई देता है? तारा प्रथम अवस्था में किस रंग का दिखाई देता है? लाल रंग का। तो सी होगा राइट आंसर पे लाल रंग। नेक्स्ट है, स्टील सिटी राउरकेला किस नदी के किनारे अवस्थित है? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट। जी फ्रेंड्स बिल्कुल किसमें है? ब्राह्मणी नदी के किनारे पर। सी रहेगा राइट आंसर पे ब्राह्मणी नदी। जी फ्रेंड्स याद रखना आप लोग राउरकेला कहाँ है? उड़ीसा में है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, विषुवत पर एक दिन की अवधि कितने घंटे के बराबर होती है? <clears throat> विषुवत पर एक दिन की अवधि कितने घंटे के बराबर होती है? बारह घंटे के बराबर होती है। ये रहेगा राइट आंसर बारह घंटे। नेक्स्ट है, ग्रह की कक्षा का आकार कैसा होता है? कैसा होता है? ग्रह की कक्षा का आकार होता है अंडाकार। सी होगा राइट आंसर अंडाकार। नेक्स्ट है, पहला एंग्लो सिख युद्ध किस वर्ष हुआ था? पहला एंग्लो सिख युद्ध किस वर्ष हुआ था? किस वर्ष हुआ था फ्रेंड्स? बिल्कुल कब हुआ था? 1845 में हुआ था। डी होगा राइट आंसर यहाँ पे 1845। पहला एंग्लो सिख युद्ध किस वर्ष हुआ था? 1845 में हुआ था। डी होगा राइट आंसर 1845। देखिए नेक्स्ट, पांच लाइन की कविता को क्या कहते हैं? पांच लाइन की कविता को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? लिमरिक कहते हैं। सी होगा राइट आंसर यहाँ पे लिमरिक। भारतीय राष्ट्रीय झंडा का प्रारूप किसने तैयार किया था? भारतीय राष्ट्रीय झंडा का जो प्रारूप है किसने तैयार किया था? पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था। ये रहेगा राइट आंसर पिंगली वेंकैया। देखिए विश्व यक्ष्मा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है?
24 मार्च को मनाया जाता है विश्व यक्ष्मा दिवस। डी होगा जी राइट आंसर। नेक्स्ट है, शिमला समझौता किस वर्ष हुआ था? किस वर्ष? 1972 में, 1972 में हुआ था, ये आप लोग याद रखना, शिमला समझौता 1972 में। नेक्स्ट है, ओरियन नक्षत्र का भारतीय नाम क्या है? ओरियन नक्ष, ओरियन, ओरियन नक्षत्र का भारतीय नाम है मृगशिरा। क्या है? मृगशिरा है, तो ये रहेगा राइट आंसर मृगशिरा। देखिए नेक्स्ट, पृथ्वी के भूपृष्ठीय स्तर को किस नाम से जाना जाता है? पृथ्वी के भूपृष्ठीय स्तर को किस नाम से जानते हैं? सियाल के नाम से जानते हैं। डी होगा राइट आंसर यहाँ पे सियाल। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, नेशनल स्पेस सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ पर है? नेशनल स्पेस सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ है? कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है। तो ये रहेगा जी राइट आंसर पे वाशिंगटन डीसी, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, केंटन टावर कहाँ पर स्थित है? कहाँ है? चीन में है केंटन टावर। सी हो जाएगा राइट आंसर चीन। देखिए नेक्स्ट, भूटान देश की मुद्रा क्या है? भूटान देश की मुद्रा क्या है? भूटान देश की मुद्रा का नाम है नगुलट्रम। डी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे नगुलट्रम। ठीक है, नेक्स्ट है, श्रीलंका ने किस वर्ष स्वतंत्रता प्राप्त की? किस वर्ष की जल्दी से बताएंगे आप लोग। श्रीलंका ने किस वर्ष स्वतंत्रता प्राप्त की थी? बिल्कुल फ्रेंड्स 1948 में, 1948 में की थी। तो बी रहेगा राइट आंसर 1948। देखिए, आजाद हिंद फौज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आजाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी 1942 में। कब हुई थी? 1942 में, 1942 में हुई थी। किसने की थी? रास बिहारी बोस और कैप्टन मोहन सिंह ने की थी। बी रहेगा राइट आंसर 1942। देखिए नेक्स्ट, सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल कौन थे? जानकी नाथ बोस थे। बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे जानकी नाथ बोस। सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? जानकी नाथ बोस थे। बी होगा राइट आंसर यहाँ पे जानकी नाथ बोस। ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए, ग्रेनाइट किस सेल में पाया जाता है? ग्रेनाइट किस सेल में पाया जाता है? किसमें? आग्नेय शैल में पाया जाता है ग्रेनाइट। सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए आगे चलेगा, पवन ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। जी फ्रेंड्स, पवन ऊर्जा से विद्युत उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है?
जी फ्रेंड्स कौन है? तमिलनाडु है। जी फ्रेंड्स कौन है? तमिलनाडु है। ये आप लोग अच्छे से दोस्तों याद रखना, तमिलनाडु। डी होगा राइट आंसर पे तमिलनाडु। तमिलनाडु की राजधानी कहाँ है? चेन्नई में है। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना, कहाँ? चेन्नई में है, ये आप लोग याद रखना। और मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आप लोग यहाँ से अच्छे से याद रख लेंगे। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। विकिपीडिया के संस्थापक कौन है? विकिपीडिया के संस्थापक कौन है? जेमी वेल्स। जेमी वेल्स है विकिपीडिया के संस्थापक, सी होगा राइट आंसर जेमी वेल्स। देखिए नेक्स्ट, महासागरों में तापमान बढ़ती गहराई के साथ कैसा रहता है? महासागरों में, महासागरों में तापमान बढ़ती गहराई के साथ कैसा रहता है? कैसा रहता है? घटता है। तो ये रहेगा राइट आंसर, घटता है। ये आप लोग याद रखना कि महासागरों में तापमान बढ़ती गहराई के साथ कैसा रहता है? घटता है। ये होगा राइट आंसर, घटता है दोस्तों, याद रखना आप लोग अच्छे से, घटता है। देखिए मौसम का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? मौसम का अध्ययन किया जाता है मीटियोरोलॉजी के अंतर्गत। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, ये आप लोग याद रखना। मौसम का अध्ययन, मौसम का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? मीटियोरोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, ओलंपिक बॉक्सिंग में प्रथम गोल्ड मेडल जीतने वाले महिला कौन है? ओलंपिक बॉक्सिंग में प्रथम गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली महिला कौन है? जी कौन है? निकोलस एडम्स। तो सी रहेगा राइट आंसर, याद रखना आप लोग। ओलंपिक बॉक्सिंग में प्रथम गोल्ड मेडल जीतने वाली महिला है निकोलस एडम्स, सी रहेगा राइट आंसर। देखिए आगे, मनुष्य के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग प्रॉपर वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। देखिए दोस्तों कितनी मेहनत करते हैं आप लोग के, सुबह से लेकर शाम तक क्लास लेके आते हैं, एक लाइक तो बनता है, उम्मीद है सभी लोग प्रॉपर वीडियो को लाइक करें। देखिए आप ये देखिए मनुष्य के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? चार प्रकोष्ठ होते हैं। तो डी होगा राइट आंसर यहाँ पे चार प्रकोष्ठ। आगे देखिए, कॉकरोच के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? कॉकरोच के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट, कितने कक्ष होते हैं कॉकरोच के हृदय में? कितने होते हैं? थर्टीन होते हैं, तेरह होते हैं। कितने होते हैं? तेरह। तो डी होगा राइट आंसर यहाँ पे, याद रखना आप लोग तेरह। देखिए नेक्स्ट, एशिया का दिल किसे कहा जाता है? एशिया का दिल किसे कहा जाता है? किसे कहते हैं? इस्तांबुल को कहते हैं एशिया का दिल। सी हो जाएगा राइट आंसर, ये आप लोग याद रखना, एशिया का दिल कहते हैं इस्तांबुल को। सी होगा राइट आंसर यहाँ पे इस्तांबुल।
देखिए आगे चलेगा, हृदय की बीमारी को किसके विरुद्ध पहचाना, किसके द्वारा पहचाना जाता है? हृदय की बीमारी को किसके द्वारा पहचाना जाता है? ईसीजी के द्वारा। ईसीजी क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होते हैं? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। मस्तिष्क की बीमारी को पहचानते ईईजी के द्वारा। ईईजी क्या होता है? इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी। ठीक है, तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए क्या है देखिए। देखिए नेक्स्ट, बालू पर उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? बिल्कुल फ्रेंड्स क्या कहते हैं? सेमोफाइट कहते हैं। बालू पर उगने वाले पौधे को सी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे सेमोफाइट। नेक्स्ट है, काकोरी कांड किस वर्ष हुआ था? काकोरी कांड हुआ था 1925 में, 1925 में हुआ था काकोरी कांड। एक हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, मेंढक में कितने गुणसूत्र मौजूद होते हैं? मेंढक में कितने गुणसूत्र होते हैं? 26 होते हैं, 26। तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे 26। नेक्स्ट है, उजला सोना क्या कहलाता? कौन कहलाता है उजला सोना? उजला सोना कौन कहलाता है? उजला सोना कहलाता है कपास। कपास को उजला सोना कहते हैं। सी होगा राइट आंसर। देखिए आगे चलेगा कि भारत से बर्मा किस वर्ष अलग हुआ? भारत से बर्मा किस वर्ष अलग हुआ था? 1937 में अलग हुआ था। ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, गोल्डन पैगोडा मंदिर कहां पर है? कहां है? म्यांमार में है गोल्डन पैगोडा मंदिर। बी हो जाएगा राइट आंसर म्यांमार। देखिए नेक्स्ट, समुद्री घास में क्या पाया जाता है? जल्दी से बताएंगे दोस्तों आप लोग फटाफट कि समुद्री घास में क्या पाया जाता है? आयोडीन होता है समुद्री घास में, तो बी हो जाएगा राइट आंसर। ये आप लोग याद रखना, समुद्री घास में क्या पाया जाता है? आयोडीन। बी होगा राइट आंसर यहाँ पे आयोडीन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चलिए, मानचित्र के अध्ययन को क्या कहते हैं? मानचित्र के अध्ययन को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं जी? कार्टोग्राफी कहते हैं मानचित्र के अध्ययन को। बी होगा राइट आंसर यहाँ पे कार्टोग्राफी। देखिए आगे चलेगा, मेंढक के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? अगर आपने अभी तक, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, ऐसे बोलो फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। देखिए यहाँ पे देखिए मेंढक के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तीन प्रकोष्ठ होते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहेगा राइट आंसर यहाँ पे तीन प्रकोष्ठ। चलिएगा फिर आगे देखिए, देखिए लाइसोसोम में कितने प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट कि लाइसोस, लाइसोसोम में कितने प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं? 24 प्रकार के। तो बी रहेगा राइट आंसर पे 24। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यूटन के किस गति नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है? किससे प्राप्त होता है? द्वितीय नियम से प्राप्त होता है। तो बी रहेगा राइट आंसर।
नेक्स्ट है, ब्रह्मांड की उम्र कितने वर्ष है? सभी लोग जवाब देंगे, बताएंगे आप लोग फटाफट की ब्रह्मांड की उम्र कितने वर्ष है? कितनी? Thirteen point, thirteen point eight billion वर्ष है। तो ए रहेगा राइट आंसर 13.8 बिलियन वर्ष। नेक्स्ट देखिए चलेगा कि प्लूटो ग्रह की खोज किस वर्ष हुई थी? प्लूटो ग्रह की खोज किस वर्ष हुई थी? किस वर्ष हुई थी? 1930 में हुई थी, 1930 में हुई थी। बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, अंकुरित अनाज में कौन सी विटामिन पाई जाती है? अंकुरित अनाज में कौन सी विटामिन पाई जाती है? विटामिन सी पाई जाती है। सी हो जाएगा right answer, option number C होगा बिल्कुल राइट आंसर। विटामिन सी का केमिकल नेम क्या होता है? एस्कॉर्बिक अम्ल। नेक्स्ट देखिएगा, मोनोकल्चर का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? मोनोकल्चर, मोनोकल्चर का संबंध निम्न में से किससे है? किससे है? बिल्कुल फ्रेंड्स, किससे? अन्न उत्पादन से है। तो ये रहेगा राइट आंसर यहाँ पे अन्न उत्पादन। ये आप लोग याद रखना कि मोनोकल्चर का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? अन्न उत्पादन से। ये हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे अन्न उत्पादन। आगे है, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? जल्दी से बताएंगे दोस्तों आप लोग फटाफट की पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? कहाँ? काठमांडू में। सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे काठमांडू। आगे चलेगा, मनुस्मृति किस भाषा में लिखित है? मनुस्मृति किस भाषा में लिखित है? संस्कृत भाषा में। तो बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे संस्कृत, याद रखना आप लोग। आगे चलेगा, सीटी स्कैन में सीटी का विस्तार क्या है? सीटी स्कैन में सीटी का विस्तार क्या है? क्या है? Computerised tomography, computerised tomography. B रहेगा राइट आंसर। देखिए आगे चलिए, ब्लैक गोल्ड किसे कहा जाता है? जल्दी से दोस्तों बताएंगे आप लोग कि ब्लैक गोल्ड किसे कहा जाता है? कोयला को ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, कोयला को कहते हैं ब्लैक गोल्ड। ए रहेगा राइट आंसर, ये आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है, मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? जल्दी से दोस्तों बताएंगे आप लोग फटाफट। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? मैगोट कहलाता है। तो भी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे मैगोट। देखिए नेक्स्ट, सबसे छोटा सतनी कौन सा है? सबसे छोटा सतनी कौन सा है? जल्दी से दोस्तों बताएंगे आप लोग फटाफट। सबसे छोटा सतनी कौन सा है? छछूंदर है। सी रहेगा राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे छछूंदर, ये आप लोग याद रखना। सबसे छोटा सतनी कौन है? छछूंदर है। सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे छछूंदर, ये आप लोग याद रखेंगे छछूंदर। देखिए नेक्स्ट, गीता का अंग्रेजी अनुवाद 1785 में किसके द्वारा किया गया था? गीता का अंग्रेजी में अनुवाद 1785 में किसके द्वारा किया गया था? किसके द्वारा? चार्ल्स विलिकेंस के द्वारा। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे चार्ल्स विलिकेंस, याद रखना आप लोग। देखिए नेक्स्ट, स्नूकर में उपयोग होने वाले गेंदों की संख्या कितनी होती है? स्नूकर में उपयोग, स्नूकर में, स्नूकर में उपयोग होने वाली गेंदों की संख्या कितनी होती है? 22 होती है। सी होगा राइट आंसर यहाँ पे 22। ये आप लोग दोस्तों अच्छे से याद रखना आप लोग 22, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा खुद लिखी थी? किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा को खुद लिखा? किसने लिखा था? बाबर ने लिखा था और जहांगीर ने। ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे उपयुक्त दोनों। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी टूलिप गार्डन कहाँ स्थित है? इंदिरा गांधी टूलिप गार्डन कहाँ पर है? श्रीनगर में। तो फ्रेंड्स भी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे श्रीनगर। ये आप लोग अच्छे से याद रखना, इंदिरा गांधी टूलिप गार्डन कहाँ है? श्रीनगर में है। बी हो जाएगा राइट आंसर पे श्रीनगर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? कौन सा है? नागार्जुन सागर श्रीशैलम है। सी रहेगा राइट आंसर कौन सा है? नागार्जुन सागर श्रीशैलम। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रख लेंगे आप लोग अच्छे से। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर, याद रखना आप लोग, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स आपके लिए क्वेश्चन होमवर्क है, आप लोग बताएंगे कि नागार्जुन सागर श्रीशैलम किस राज्य में है। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहने वाला है, ठीक है ना, किस राज्य में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए, विश्व कैंसर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट कि विश्व कैंसर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 4 फरवरी को मनाते हैं विश्व कैंसर दिवस। सी होगा राइट आंसर पे 4 फरवरी। अगला है, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? ओकुलिस्ट कहलाता है। बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे ओकुलिस्ट। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? ओकुलिस्ट। बी रहेगा राइट आंसर ओकुलिस्ट। देखिए नेक्स्ट, न्यूटन के गति के किस नियम से बल की परिभाषा प्राप्त होती है? न्यूटन के गति के किस नियम से बल की परिभाषा प्राप्त होती है? प्रथम गति नियम से होती है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, प्रथम गति नियम। देखिए नेक्स्ट, शब्दकोश संकलन तथा लिखने की कला का अध्ययन क्या कहलाता है? शब्दकोश संकलन तथा लिखने की कला का अध्ययन क्या कहलाता है? लेक्सिकोग्राफी कहलाता है। क्या कहलाता है? लेक्सिकोग्राफी कहलाता है। ये रहेगा राइट आंसर पे लेक्सिकोग्राफी। देखिए नेक्स्ट, जायद फसल का उदाहरण क्या है? जायद फसल का उदाहरण क्या है? क्या है? खरबूजा, तरबूज, ककड़ी। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त तीनों आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जायद फसल का उदाहरण क्या है? उपरोक्त सभी। देखिए नेक्स्ट, मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? दो प्रकोष्ठ होते हैं। तो बी रहेगा राइट आंसर पे दो प्रकोष्ठ। ठीक है जी। देखिए नेक्स्ट, मस्तिष्क की बीमारी को किसके द्वारा पहचाना जाता है? मस्तिष्क की बीमारी को किसके द्वारा पहचानते हैं? ईईजी के द्वारा। ईईजी फुल फॉर्म क्या होते हैं? इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफी। सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए एक ग्राम वसा में कितना कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है? एक ग्राम वसा से कितने कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है? कितनी होती है जी फ्रेंड्स? बिल्कुल 9.3 किलो कैलोरी उत्पन्न होती है। सी हो जाएगा राइट आंसर 9.3 किलो कैलोरी, सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली चीनी महिला कौन है? अंतरिक्ष में जाने वाली पहली चीनी महिला कौन है? कौन है? बिल्कुल फ्रेंड्स कौन है? लियू यंग है, लियू यंग। तो भी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे लियू यंग, ये आप लोग अच्छे से याद रख लेंगे लियू यंग, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, जब कोई व्यक्ति सो रहा होता है, जब कोई व्यक्ति सो रहा होता है तब उसका रक्तचाप कैसा रहता है? जब कोई व्यक्ति सो रहा होता है तब उसका रक्तचाप कैसा रहता है? घट जाता है, और दौड़ता है तो बढ़ जाता है। तो ए रहेगा राइट आंसर, घट जाता है। देखिए चलेगा, वितरक न्याय की संकल्पना सबसे पहले किसने की? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट किसने की। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर कर देंगे जी। देखिए यहाँ पे देखिए वितरक न्याय की संकल्पना सबसे पहले किसने की? अरस्तु ने की थी। तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे अरस्तु, याद रखेंगे आप लोग अच्छे से अरस्तु, ठीक है ना। नेक्स्ट है, स्वामीनाथन समिति का संबंध किससे है? किसे? जनसंख्या नीति से है। तो बी हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर, ये आप लोग याद रखना, स्वामीनाथन समिति का संबंध किससे? जनसंख्या नीति से है। देखिए नेक्स्ट, तेरह ताली किस राज्य का लोक नृत्य है? तेरह ताली किस राज्य का लोक नृत्य है? किसका है? राजस्थान का है। तो सी होगा राइट आंसर यहाँ पे राजस्थान। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक क्रियाशील धातु तत्व कौन सा है? सबसे अधिक क्रियाशील धातु तत्व कौन सा है? जल्दी से बताएंगे आप लोग फटाफट कौन सा है? कौन सा है जी? सीजियम है। तो डी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे सीजियम, ये आप लोग अच्छे से याद रख लेंगे सीजियम। देखिए नेक्स्ट, भारत में एगमार्क एक्ट किस वर्ष लागू हुआ था? भारत में एगमार्क एक्ट, एगमार्क, भारत में एगमार्क एक्ट किस वर्ष लागू हुआ था? किस वर्ष हुआ था लागू? 1937 में लागू हुआ था। डी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे 1937। देखिए नेक्स्ट, माइकल शुमाकर का संबंध किस देश से है? माइकल शुमाकर का संबंध किस देश से है? जर्मनी से। तो बी रहेगा जी फ्रेंड्स राइट आंसर पे जर्मनी।
नेक्स्ट है, डेनमार्क की राजधानी कहाँ है? जल्दी से दोस्तों बताएंगे आप लोग फटाफट की डेनमार्क की राजधानी कहाँ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। देखिए यहाँ पे देखिए डेनमार्क की राजधानी कहाँ है? डेनमार्क की राजधानी कहाँ है? कोपेनहेगन में है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर यहाँ पे कोपेनहेगन। डेनमार्क राजधानी कहाँ पर है? डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन में है, ए होगा राइट आंसर कोपेनहेगन। देखिए नेक्स्ट, विश्व साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 8 सितंबर को मनाया जाता है। किसको? 8 सितंबर को। ए रहेगा राइट आंसर। चलिए आगे देखिए, काले धन के उन्मूलन के लिए सुझाव देने के लिए सुझाव देने के लिए किस आयोग की नियुक्ति की गई थी? काले धन के उन्मूलन के सुझाव देने हेतु किस आयोग की नियुक्ति की गई थी? चलैया आयोग की नियुक्ति की हुई थी। फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर पे किसकी हुई थी? चलैया आयोग की नियुक्ति हुई थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। चलिए आगे देखिए, डाक टिकट संग्रह के शौक को क्या कहा जाता है? डाक टिकट संग्रह के शौक को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? फिलाटेली कहते हैं। सी होगा राइट आंसर है फिलाटेली। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, जिला कलेक्टर पद किस वर्ष बनाया गया था? जिला कलेक्टर पद किस वर्ष बनाया गया था फ्रेंड्स? 1772 में, 1772 में बनाया गया था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर पे 1772। नेक्स्ट देखिए, मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है जी? कौन है? विष्णु प्रभाकर हैं। सी होगा राइट आंसर है विष्णु प्रभाकर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, गोल्ड पर्वत कहां पर स्थित है? गोल्ड पर्वत कहां पर है? कहां पर है जी? अमेरिका में है गोल्ड पर्वत। ए होगा राइट आंसर, ये आप लोग याद रख लेंगे, गोल्ड पर्वत कहां है? अमेरिका में। नेक्स्ट देखिए, नेपाल के प्रथम राष्ट्रपति कौन है? नेपाल के प्रथम राष्ट्रपति कौन है? कौन है? राम बरन यादव। ए हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे राम बरन यादव। ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, बक्सा बाघ परियोजना भारत में किस राज्य में स्थित है? बक्सा बाघ परियोजना भारत में किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल में। सी होगा राइट आंसर यहाँ पे पश्चिम बंगाल। देखिए नेक्स्ट, पुस्तक द व्हाइट टाइगर को किसने लिखा था? किसने लिखा है? जल्दी से बताएंगे दोस्तों आप लोग फटाफट। पुस्तक द व्हाइट टाइगर को किसने लिखा है? किसने? अरविंद अडिगा ने। सी होगा राइट आंसर यहाँ पे अरविंद अडिगा। नेक्स्ट है, बौद्ध स्थल तांबो मठ किस राज्य में अवस्थित है? बौद्ध स्थल तांबो मठ किस राज्य में अवस्थित है? किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश में है। तो फ्रेंड्स ये रहेगा राइट आंसर यहाँ पे हिमाचल प्रदेश। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भूटान देश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? भूटान देश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तीरंदाजी है, तो भी रहेगा राइट आंसर पे तीरंदाजी।
देखिए नेक्स्ट, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किसने लिखा था? जल्दी से फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे कि इलाहाबाद स्तंभ, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किसने लिखा, किसने लिखा था, किसने लिखा था? हरिसेन ने लिखा था। सी रहेगा राइट आंसर हरिसेन। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, आपका डाउट अगली क्लास में फ्रेंड्स क्लियर किया जाएगा। और याद रखना, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। और जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।